नमस्कार, मैं अर्चना शुक्ला आपके अपने चैनल Srijan Navachar में पुनः स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। चलिए देखिए, सारे कॉलम्स यही रहेंगे। लर्निंग आउटकम, हमें माँ पिता की सेवा करनी चाहिए, बच्चे जानते हैं। हमारी आदतें कैसी होनी चाहिए, बच्चे परिचित हैं। हमें वृक्षों की रक्षा करनी चाहिए, देश का सम्मान करना चाहिए। पाठ्यपुस्तक पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, बच्चित हैं, बच्चे पूर्णतः परिचित हैं। प्रकरण सदाचार, सीखने सिखाने की सामग्री, पुस्तक दीक्षा पर उपलब्ध सामग्री, पाठ को दर्शाता चार्ट एवं चित्र, सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, गतिविधि, प्रथम चरण, अवधि, आकलन विधि। शिक्षक प्रकरण को प्रारंभ करने से पहले सदाचार के विषय में सामान्य बातचीत करेगा। सदाचार से बच्चे अपने शब्दों में कितनी जानकारी रखते हैं जानने का प्रयास करेगा। बच्चों, हमें कब तक सोकर उठ जाना चाहिए, हमें कैसा बोलना चाहिए, विद्यालय जाने से पहले किसे प्रणाम करना चाहिए, हमें किसकी किसकी रक्षा करनी चाहिए। शिक्षण प्रारंभ। बच्चों, आज हम लोग प्रकरण के माध्यम से सदाचार का अध्ययन करेंगे। शिक्षक वाचन करेगा, बच्चे अनुकरण वाचन करेंगे। शब्दार्थों को बताते हुए अनुवाद बताया जाएगा। फिर ये आपका पूरा शब्दार्थ, आद्यंत और यहाँ अनुवाद। रात में जल्दी सो जाना चाहिए, सुबह अवश्य ही जाग जाना चाहिए। अप्रिय वचन त्याग देना चाहिए, मीठे वाक्य बोलना चाहिए, माता को प्रणाम करना चाहिए, पिता को प्रणाम करना चाहिए, स्नान करके ध्यान करना चाहिए, पाठ्यपुस्तक को पढ़ना चाहिए, पेड़ों की रक्षा करनी चाहिए, वन्य जीवों की रक्षा करनी चाहिए, फसल वृद्धि करनी चाहिए, देश की रक्षा करनी चाहिए। अनुवाद। शिक्षण का मध्य भाग, अवधि आकलन। द्वितीय चरण में शिक्षक काठिन्य निवारण करेगा। पाठ बच्चों को कितना समझ में आया प्रश्न के द्वारा जानेगा। रात्रौ कदा शयनीयम, किम त्यजनीयम, किम पठनीयम, किम किम करणीयम, यह आपका प्रश्न हो गया। शिक्षण के पश्चात शिक्षक बच्चों से क्या अच्छा है क्या बुरा होता है पूछेगा। हमें जीवन में कैसा आचरण करना चाहिए बताएगा। हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए, वृद्ध की सेवा करनी चाहिए, वृक्षों की रक्षा एवं देश का सम्मान करना चाहिए। इस पर चर्चा करते हुए जीवन में कैसे आत्मसात करें बताएगा। गतिविधि, बच्चों को दो भागों में बांटकर एक ग्रुप को क्या-क्या करना चाहिए, दूसरे को क्या-क्या नहीं करना चाहिए पूछेगा। बच्चों का सहयोग करता चलेगा। गृह कार्य, उचित पदई वाक्यानि पूर्यत यथा रात्रौ शीघ्रं शयनीयम। आगामी योजना, संस्कृत भाषा अपने में एक पूर्ण भाषा है, इसी की महत्ता को दर्शाते हुए आगामी योजना का निर्माण किया जाएगा। धन्यवाद।